बाई मुस्कुरा रही हूं क्योंकि मैं लखनों में जो हूं आज कर मैं हूं लखनों में ऐसा कहा जाता है कि मुस्कुरा ये कि आप लखनों में है तो ऐसा क्यों कहा जाता है स tomar हूं कि लखनों का इस बारे में क्या कहना हैckör sprite이고 लखनों में अब्लव समय हूं करते सिर्व में लखनों का जाता है और पेना भी जाता हो यह हमारी समय हूं कि पैना भी जाता है और यहां पर जो है वो यहां का कबाब कबाब न नियुकर करो कसे हुए है, व sm托। तो जो है वैसा पॉल्ट कॉल्ड चुछ है कि लखनो वाले जो है ना वह भी आजनी के मामूने में कुलने हरती है ऐसा के बगते हैं थैंक यू सो मच तो इसलिए भी काफी रिजन्स है इसे यहां के लोग बहुत ही फैमलीयर होते हैं यहां पर यह से बहुत सी चीज़े हैं जो हमें अच्छी लगती हैं इतना चाहते हैं इसलिए पर लखनौ को इसलिए सब लोग मुझकराने हूं कि यहां की तैदीब और यहां की जो नवाब जो यहां के रहे हैं सब यहां की तैदीब ही तबसे इंपॉर्टन थी तो तब लोग इसी वज़ा से गाते हैं कि पुराहीय आप लखनौ में और यहां की मतलब जो इतना ही वादिशा लड़कीया बहुत हो ए देखा लिए निहना निए कुछ मैं लखनों के बॉइस दो बहुत शर्मीले हैं तो दूपर्सुर में तमीज और तहजीब इतनी हैं कि लड़की और से जादा लड़के शर्माते हैं तो यहां भी एक रीजर है कि मुशका एक आप लखनों में कि यहां का चिकिन जो यह बहुत बहुत हिवास है और सबसे ज़्यादा लोग पहनना वसंद करते हैं और ऐसा चिकन आइजिंग कहीं नहीं ही तो मैं यही कहना चाहूंगी आईए और आप भी लखनों घुमिए क्योंकि यह बहुत ही अच्छी प्लेस है इस्टोरिकल तो ही है कुराइए कि यह बहुत हुद कि एख व्याः में करिछा व्यादा स्लिक्ति धियूद कि आपको आफ यहां बहुते हैं घुराइए कि आप लखनों रहा को यहां प्रॉलिंग तारे लोग पीस् efforts परहा गयाता है कि मुस्कुराइए आप लखनों वे बन्राइब निमिने वाय एक पुराना शहर्ट अच्छे लोग पुराने लोग पुराना लखनों के सामाग आए पुरुपन सबी अपना आपको है कि यहां के जो हिस्टोरिकल प्लेस है और जो गूमने फिरने की जगे है उसके वाज़े से आपको लगता है कि लखनो बैस्ट है और इसलिए हमें मुस्कुराने का एक रीजन देता है कारण यह है कि यह मतलब अंसेस्टर चीजें हैं उनको एज इटीज रखा गया है और इसलिए और अच्छा लगता है कि मुस्कुराईए कि आप लखनो में हैं आपके लिए वो क्या रिजन है लखनो में रहे के मुस्कुराने का लखनो यह बहुत ही सांत्री सहर है मैं दिल्ली में भी रहा हूं लेकिन वहां की दोड़ जिन्दगी है उसमें वह सकून नहीं मिलता है यहां पर आप बहुत ही नार्मल लाइफ है एक मतलब हाई क्लास परिली भी जिस तरह की स्पर्चैसर चाहता है वो उसको पुल्फिल हो जाती है और एक लोवर या मिडिल क्लास का भी उस तरह का यहां का स्टेंडर्ड है उसको अपने जरूरत सारी चिज़े उस तरह से मिल का यहां पर नहीं देखा जाता बड़े अराम से आप 11 वारा वजे रात भी इस्टेशन से उतर के अपने घर को जा सकते हैं उसके लोग अच्छे हैं इसलिए मुस्कुराने का मन करता है यहां क्या मार्केटिंग अच्छी है मतलब औल यूपी में सबसे बेस्ट है का मार्केट और भी चीज़ें अच्छी है पढ़ाई अच्छी है इस्कूस अच्छे हैं सबसे बड़ी बाद जब सिटिजन अच्छे होते हैं तो हर चीज़ अच्छी लगती है लगना बहाट आच से हैर लिएक तरह पहुशे फसलि एक्षन का और यूट्यूब वीडियो तो आपको पसंद आया होगा अगर आपको पसंद आया है वीडियो तो प्लीज इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर पसंद नहीं भी आया है तो भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और जल्दी मिलती हो आ